ये है DANGI COW. DANGI COW जो महाराष्ट्र में मिलती है, सबसे बड़ी खासियत है कि हेवी रेन्स में भी ये खड़ी रहती है, चरते रहती है, क्योंकि इसके देह से एक खास किस्म का तेल निकलता है और ये ड्रॉट सूखे में और हेवी रेन्स में बहुत बढ़िया से सरवाइव करती है। DANGI COW के काऊ के पास ऐसे तो आठ से दस लीटर ही दूध है, लेकिन अगर अच्छे खा अच्छा खान पान रखा जाए डेयरी फार्म में तो बीस लीटर तक दूध देने में सक्षम है। और महाराष्ट्र के कंडीशंस में ये खूब बढ़िया से रह जाती है। महाराष्ट्र की कंडीशन में ये बड़े ही अच्छे, चाहे सूखा हो या हेवी रेन्स हो, ये अपने आप को सरवाइव कर लेती है। हेवी रेन्स में इसके देह से एक प्रकार का तेल निकलता है जो इस गाय को उचित प्रोटेक्शन देता है। ये महाराष्ट्र की देसी नस्ल है जिसके पास आठ से दस लीटर दूध पर डे होता है। डेयरी फार्म में तो ये बीस लीटर तक दूध देती है। बहुत ही मजबूत कदकाठी की ये गाय।